जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि ए B और C है, वो उनका वर्क रेशियो दे रखा है मुझे A B C का, यानी कि ये ए दे रखा है, ये B दे रखा है और ये C दे रखा है। इनका वर्क रेशियो है टू फाइव और मुझे सेवन दे रखा है, यानी वर्क रेशियो मेरे पास ही है। अगर इनका मैं एलसीएम निकालूंगा तो मेरे पास एलसीएम कितना आएगा आपका सेवेंटी, और मैं इसको अगर डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास कितना यूनिट काम, ये ये एक दिन में दो यूनिट काम करता है ए, तो ए पूरा टाइम कितना लेगा थर्टी फाइव, ये कितना लेगा आपका चौदह पंजे सत्तर, ये कितना लेगा आपका टेन, यानी कि ये मेरे पास क्या आ गया टाइम का रेशियो आ गया। वर्क का रेशियो मुझे दिया हुआ है, टाइम का रेशियो आ गया। बट इसमें मुझे क्या कहा गया है, they can complete a work in ten days if they work together. यदि ये तीनों साथ में काम करते हैं, यानी कि टोटल काम कितना है मेरे पास में आपका सेवेंटी, इस सेवेंटी को अगर मैं इसकी वर्किंग efficiency से डिवाइड करूँ, सात और दो नौ, नौ और पाँच चौदह, अगर इसे फोर्टीन से डिवाइड करूँ तो ये मेरे पास कितना दिन बनना चाहिए, टेन डेज बनना चाहिए। तो ये सात और ये दस हो गया और सात दूनी चौदह, यानी कि इसे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मुझे टू से, तो टू से से मल्टीप्लाई करें, उसी से आप इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, या डायरेक्टली आप इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, सेवेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा वन फोर्टी, तो मेरे पास क्या आ गई टोटल efficiency या टोटल वर्क आ जाएगा ये। अब मुझे काम किससे कराना है, ए से कराना है, कितना काम कराना है थर्टी परसेंट कराना है, तो इसका थर्टी परसेंट निकाल देते हैं टोटल वर्क का, थर्टी बाय में हंड्रेड, तो इसका मतलब ये गया ये भी गया, तो फोर्टीन और इंटू में थ्री यूनिट, फोर्टीन इंटू में थ्री, ये क्या हुआ टोटल वर्क का कितना थर्टी परसेंट है। अब ये काम किससे कराना है, ए से कराना है, तो ए की efficiency मुझे पता होनी चाहिए। अगर मुझे ए की efficiency पता होनी चाहिए तो इसमें डिवाइड कर दूंगा इससे टू से, तो इसका मतलब कितना आएगा ट्वेंटी वन डेज, यानी कि ए जो है पूरे कार्य का थर्टी परसेंट कितने दिन में कर पाएगा आपका ट्वेंटी वन डेज में, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का आएगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।